Hello friends, welcome back MK KNOWLEDGE GROUP में आप सभी का स्वागत करते हैं। आज इस वीडियो में हम बात करेंगे राज्य से संबंधित सामान्य ज्ञान के बारे में, जो कि हर एग्जाम में एक महत्वपूर्ण वेटेज होता है। cgpsc की अगर हम बात करें तो 50 क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जबकि CG vyapam के जितने एग्जाम होते हैं उसे 15 से 20 क्वेश्चन का वेटेज दिखने को मिलता है। इस दृष्टि से काफ़ी महत्वपूर्ण हो जाता है राज्य के सामान्य ज्ञान से। और यह जो क्वेश्चन लिए गए हैं वह cgpsc में पूछे गए क्वेश्चन हैं और CG vyapam में पूछे गए हैं क्वेश्चन को सम्मिलित किया गया है। इन सभी क्वेश्चनों को हम देखेंगे कि किस प्रकार से एग्जाम का पैटर्न रहता है cgpsc में। आगामी जो भी एग्जाम होने वाले हैं, जैसे कि हम सभी जानते हैं कि, अ, मंडी इंस्पेक्टर का vacancy आया हुआ है, सब इंस्पेक्टर का vacancy आया हुआ है, आगामी और भी vacancy आने वाले हैं जैसे कि पटवारी अधीक्षक वगैरह का। तो आप तैयारी को एक, अ, निरंतर तैयारी करते रहें, कंटिन्यूस उसमें बनाए रखें ताकि आपकी तैयारी एक अच्छे हो सके और जो आगामी vacancy आने वाली है उनके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण रहेगा। तो आज हम बात करेंगे राज्य के उन महत्वपूर्ण क्वेश्चनों को जो CG vyapam और cgpsc में पूछे गए थे और देखते हैं कि उनका पैटर्न क्या रहा है और किस प्रकार के एग्जाम में पूछे जा रहे हैं। चलिए हम बात करते हैं पहला क्वेश्चन की। तो पहला क्वेश्चन है मगरमच्छों का नैसर्गिक अभ्यारण्य है। इसका राइट आंसर आपको बताना है कि मगरमच्छों का नैसर्गिक अभ्यारण्य क्या है। तो इसका राइट आंसर क्या होगा, ये होगा यानी कि भैंसादरा। भैंसादरा इसका राइट आंसर होगा। आप लोग याद रखेंगे कि जो मगरमच्छों का नैसर्गिक अभ्यारण्य, नैसर्गिक मतलब होता है प्राकृतिक अभ्यारण्य, यानी प्राकृतिक रूप से वहाँ पर, अ, जो है उनका निवास है, मगरमच्छ पाए जाते हैं। तो इसका राइट आंसर क्या होगा आपका, भैंसादरा होगा। भैंसादरा जो है मगरमच्छों के लिए फेमस है, वहाँ पर अधिक मात्रा में मगरमच्छ पाए जाते हैं। चलिए इसी प्रकार की नेक्स्ट जो हमारा क्वेश्चन है वह छत्तीसगढ़ के साहित्यकार और जो है उनके रचनाएं, साहित्यकार एवं उनकी रचनाएं को सम्मिलित करना है। यह क्वेश्चन बार बार रिपीटेड होता है, जैसे बंशीधर पांडे हैं, प्यारेलाल गुप्त हैं, अमृत लाल दुबे हैं, श्यामलाल चतुर्वेदी हैं। इनसे आपका क्वेश्चन एग्जाम में निश्चित रूप से देखने को मिलता है। तो इन सभी क्वेश्चनों को आप देखते चलेंगे। चलिए हम बात करते हैं, इसका राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर, यानी कि ए का आपका दो हो जाएगा, यानी बंशीधर पांडे द्वारा रचित जो रचनाएं हैं वो हीरू की कहानी। ठीक है, याद रखेंगे हीरू की कहानी, बंशीधर पांडे द्वारा रचित जो है वह हीरू की कहानी है। प्यारेलाल गुप्त, प्यारेलाल जो गुप्त हैं उनके द्वारा जो रचित है उन्हें हम बोलते हैं, अ, प्राचीन छत्तीसगढ़। प्यारेलाल गुप्त का एक पुस्तक आता है, आप सभी लोग पढ़ते भी होंगे, बहुत ही अच्छा पुस्तक है, पर बहुत ही डिटेल में है यह पुस्तक, तो जो कंपटीशन की दृष्टि से तो अच्छा नहीं है, पर हम उसे भी ले सकते हैं मेंस की दृष्टि से। तो प्यारेलाल गुप्त का एक प्राचीन छत्तीसगढ़ करके एक, एक बुक आता है। नेक्स्ट हम बात करते हैं अमृतलाल दुबे। अमृतलाल दुबे जी का इनका जो है बुक, इनका राइट आंसर होगा एक नंबर, यानी कि तुलसी के बिरवा। तो साहित्य से एक क्वेश्चन या दो क्वेश्चन आपको देखने को मिलता है। दो क्वेश्चन का मतलब यह हुआ CG vyapam में चार नंबर और vyapam की अगर हम बात करें तो दो नंबर आपके पक्के हो जाते हैं। तो साहित्य और साहित्यकार और उसकी रचनाओं को आप ट्रिक के माध्यम से भी देख सकते हैं। हमारे चैनल के टेलीग्राम के PDF में भी आप देख सकते हैं, उस प्रकार के, अ, ट्रिक्स वगैरह आपको वीडियो मिल जाएंगे। इस प्रकार के नए नए वीडियो हम बनाते रहते हैं, तो आप हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में भी आप जाकर देख सकते हैं। सभी विषयों को वहाँ पर प्लेलिस्ट बना हुआ है, हिंदी, कंप्यूटर साइंस, मैथ के भी वर्ण बनाए हुए हैं, तो इन सभी चीज़ों को भी आप देख सकते हैं। चलिए हम बात करते हैं श्यामलाल चतुर्वेदी।
तो श्यामलाल चतुर्वेदी का सबसे फेवरेट क्वेश्चन है, यह साहित्यकार है उनका परा भरलाई। यह क्वेश्चन कई बार रिपीटेड क्वेश्चन है। उन सभी क्वेश्चनों को हम लेकर आए हैं इस वीडियो में ताकि आपको यह जानकर एनालिसिस कर पाएँ कि किस प्रकार के एग्जाम की तैयारी हम कर सकते हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं कि इस राज्य के निम्न में से कौन से संगीतकार पंडित विष्णु दिगंबर पुलस्कर शैली से संबंधित थे तथा जो उन्नीस सौ सैंतीस में कांग्रेस के त्रिपुरी अधिवेशन के संगीत समिति के अध्यक्ष थे। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ए नंबर, यानी कि पंडित पंचकोण प्रसाद पांडे। इसका राइट आंसर क्या होगा? पंडित पंचकोण प्रसाद पांडे जो हैं वह इस राज्य के निम्नलिखित कौन से संगीतकार जो हैं जो पंडित विष्णु दिगंबर पुलस्कर शैली से संबंधित हैं तथा वे उन्नीस सौ सैंतीस में कांग्रेस के त्रिपुरी अधिवेशन के संगीत समिति के अध्यक्ष थे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को हम बढ़ रहे हैं। इस राज्य का निम्नलिखित में से कौन सा लोक नृत्य विशेष रूप से दिवाली के अवसर पर पूर्णतः महिलाओं तथा बालिकाओं द्वारा किया जाता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका, सभी लोग इसका राइट आंसर आप लोग दे रहे होंगे, इसका राइट आंसर हो जाएगा डी नंबर, यानी कि सुआ नृत्य। कई बार रिपीटेड, कई बार क्वेश्चन को घुमा कर पूछा जाता है। इस राज्य का निम्नलिखित में से कौन सा ऐसा लोक नृत्य विशेष रूप से है जो दिवाली के अवसर पर पूर्णतः महिलाओं द्वारा या बालिकाओं द्वारा किया जाता है? इसका राइट आंसर होगा सुआ नृत्य। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इस राज्य की इस जनौला पहेली पुंछी ले पानी पिए मुंडी ह ललियाए का उत्तर निम्नलिखित में से क्या है? यह जो है जनौला लिया गया है छत्तीसगढ़ से। इसका राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर, यानी कि दिया। दिया का मतलब आप लोग समझ गए होंगे, पूंछी ले पानी पीता है और मुंडी ल ललिया यानी कि जलता है। तो इस प्रकार से आप दिया से रिलेट कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस, किसे इस राज्य की अति पिछड़ी जनजाति के रूप में सूचीबद्ध किया गया है? जैसा कि आप लोग सभी लोग जानते होंगे कि छत्तीसगढ़ शासन द्वारा दो जनजातियों को और जो है केंद्र सरकार द्वारा पांच जनजातियों को इसमें सम्मिलित किया गया है, जिनमें कुल मिलाकर सात जनजातियां होती हैं, जिनमें आप लोग इसका ट्रिक्स के माध्यम से मैंने इसका वीडियो बनाया था जिसमें आप लोग पढ़ा होगा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा अति पिछड़ी जनजाति के रूप में सूचीबद्ध नहीं किया गया है। यह क्वेश्चन आपको देखेंगे कहीं पर इस प्रकार के क्वेश्चन दिया रहता है, नहीं किया है या किया गया है। तो इसका राइट आंसर आपको बता रहा हूँ, इसका राइट आंसर ए नंबर होगा, यानी कि प्रजा को इसमें शामिल नहीं किया गया, जबकि कमार, बैगा और बिरहोर क्या है, ये सभी अति पिछड़ी जनजाति छत्तीसगढ़ में सम्मिलित किए गए हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को हम बढ़ रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है इस राज्य की जनजातियों के विवाह परंपरा और उनके अर्थ को संबोधित करता है और इसमें सम्मिलित करना है कि इस राज्य की जनजातियों की विवाह परंपरा और उनके अर्थ क्या हो सकते हैं। इस प्रकार के क्वेश्चन एक महत्वपूर्ण क्वेश्चन होता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर, यानी कि आपका राइट आंसर क्या होगा, बी नंबर। पारिधंग, पारिधंग का मतलब यह होता है वधु मूल्य का, वधु मूल्य अदा कर विवाह करना। पारिधंग का मतलब होता है वधु मूल्य अदा कर विवाह करना। और उतो, और उतो का मतलब यह होता है विधवा विवाह। विधवा विवाह को अरउतो कहा जाता है छत्तीसगढ़ी में, ऐसा मान सकते हैं। लम सेना, सेना, सेना से सेवा से आ रहा है, ऐसे रिलेट कर सकते हैं, आप लोग को याद होगा। लम सेना, सेना, सेना मतलब सेवा विवाह किया जाता है। गुरावट, गुरावट का मतलब यह होता है विनिमय विवाह।
याद रखेंगे गुरावट का मतलब होता है विनिमय विवाह। इस प्रकार से एक क्वेश्चन आपको देखने को मिल जाता है। नेक्स्ट हम बात करते हैं सरहुल इस राज्य की निम्नलिखित में से किस जनजाति का त्यौहार है? इसका राइट आंसर बताइए। सरहुल इस जाति सॉरी सरहुल इस राज्य की निम्नलिखित में से किस जनजाति का त्यौहार है? तो इसका राइट आंसर होगा सी नंबर, यानी कि उरांव जनजाति का त्यौहार है। इसका राइट आंसर क्या होगा? सरहुल जो है आपका उरांव जनजाति का त्यौहार है। किस जनजाति का त्यौहार है? तो उरांव जनजाति का त्यौहार है। नेक्स्ट हम बात करते हैं इस राज्य के निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में धातु कला के निर्माण के लिए जनजातियों द्वारा भ्रष्ट मोम पद्धति अपनाई जाती है? ठीक है, ये इसका राइट आंसर आपको बताना है। इस राज्य के निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में धातु कला के निर्माण के लिए जनजातियों द्वारा भ्रष्ट मोम पद्धति अपनाई जाती है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा डी नंबर, यानी कि बस्तर। बस्तर जो जनजाति है, बस्तर जो है वहाँ पर अपनाया जाता है। ठीक है, इस राज्य के निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में धातु कला के निर्माण के लिए जनजातियों द्वारा भ्रष्ट मोम पद्धति अपनाई जाती है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बस्तर में जो है भ्रष्ट मोम पद्धति अपनाई जाती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम बढ़ रहे हैं। वर्ष 2017-18 में 2011-12 की स्थिर कीमतों पर छत्तीसगढ़ के सकल घरेलू उत्पाद में द्वितीयक क्षेत्रों का अनुमानित योगदान है। इस प्रकार के जो भी अभी वर्तमान समय में 2019-20 या 20-21 में ऐसा करके आपको जो है क्वेश्चन छत्तीसगढ़ से पूछा जा सकता है। इसका राइट आंसर वो हो जाएगा, इसका राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर, उस दृष्टि से अगर उस समय की दृष्टि से था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है छत्तीसगढ़ के सकल घरेलू, तो सकल घरेलू से क्वेश्चन आपको देखने को मिलता है। तो इस प्रकार से इस वर्ष जो आर्थिक वृद्धि दर का वर्ष रहा है, जो सत्रह अठारह में एग्जाम कंडक्ट कराए गए थे, तो उस दृष्टि से यहाँ पर पूछा गया है। जबकि इस वर्ष जो मंडी इंस्पेक्टर या आगामी जो भी सीपीएसएन और जो भी एग्जाम होने वाले हैं वो उन्नीस और बीस के आर्थिक वृद्धि दर के आधार पर आपको क्वेश्चन पूछा जाएगा। आपको इसका आंसर बताना है। समय न वेस्ट करते हुए हम आगे बढ़ते हैं। छत्तीसगढ़ राज्य में आरक्षित वन क्षेत्र का प्रतिशत क्या है? बहुत ही फेवरेट क्वेश्चन है। वन से एक क्वेश्चन आपको देखने को मिलता है। यहाँ पर आपको यह सुनिश्चित करना है कि किस प्रकार से हम पढ़ें कि टॉपिक हमारा कवर हो जाए। तो छत्तीसगढ़ राज्य में आरक्षित वन क्षेत्र का प्रतिशत क्या है? तो इसका राइट आंसर होगा ए नंबर, यानी कि 43.13%। इसका राइट आंसर क्या होगा? Forty three point forty three point one three percent इसका होगा राज्य के आरक्षित वन क्षेत्र का प्रतिशत। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना छत्तीसगढ़ राज्य में कब से लागू की गई थी? तो इसका राइट आंसर होगा बी नंबर, यानी कि 2016 में। ठीक है, प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना कब लागू किया गया था छत्तीसगढ़ राज्य शासन में? तो 2016 में लागू किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज्य के मुख्य सचिव के विषय में सही क्या है? इसको बताना है आपको। चार ऑप्शन दिए गए हैं। वह मंत्रिमंडल का सचिव होता है, वह मुख्यमंत्री का मुख्य सलाहकार होता है, वह सभी सचिवों का मुखिया होता है, वह समस्त लोक सेवकों के मुखिया होता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा डी नंबर, यानी कि इसमें उपरोक्त सभी सही हैं। जो राज्य का मुख्य सचिव होता है, जैसे कि अभी मुख्य सचिव अमिताभ कांत थे, उनके बाद एक नए मुख्य सचिव बने हैं, उनका नाम भी थोड़ा सा मैं रिकॉल नहीं कर पा रहा हूँ, बट वह क्या होता है, वह मंत्रिमंडल का सचिव होता है। ठीक है, वह मंत्रिमंडल का सचिव होता है, वह मुख्यमंत्री का मुख्य सलाहकार होता है, वह सभी सचिवों का मुखिया होता है, वह समस्त लोक सेवकों की मुखिया होता है। तो इस प्रकार की चीज़ें आप देख सकते हैं और इस टेस्ट के माध्यम से आप ये जांच सकते हैं कि किस टॉपिक में हमारा वीक है और किस पोर्शन को हमें ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत है। यह वीडियो आपको ये एनालिसिस करके बता सकता है। ठीक है, हम बात करेंगे, आपको इसको बताना है वर्तमान में मुख्य सचिव कौन है। इसका राइट आंसर आप हमें कमेंट में बताइए कि वर्तमान में छत्तीसगढ़ शासन द्वारा किसे मुख्य सचिव बनाया गया है। राज्य प्रशासन की अवधारणा किस शासन व्यवस्था में पाई जाती है? यह महत्वपूर्ण क्वेश्चन है जो राज्य शासन के छत्तीसगढ़ के द्वारा इसमें लिया गया है। किसी भी एग्जाम में इस प्रकार के क्वेश्चन आपको देखने को मिलता है। इसमें संभावित क्वेश्चनों को भी हमने सम्मिलित किया है कि आगामी जो एग्जाम होने वाले हैं उनमें किस प्रकार के क्वेश्चन आपको देखने को मिलता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा राज्य प्रशासन की अवधारणा किस शासन व्यवस्था में पाई जाती है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, डी नंबर, यानी कि संघात्मक व्यवस्था में। ठीक है, इसका राइट आंसर क्या होगा, संघात्मक व्यवस्था में जो है राज्य प्रशासन की अवधारणा जो है किस शासन व्यवस्था में पाई जाती है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा संघात्मक व्यवस्था में। नेक्स्ट है, यदि जिला पंचायत का अध्यक्ष अपने पद से निलंबित हो जाए तो क्या होगा? यदि जिला पंचायत का अध्यक्ष अपने पद से निलंबित हो जाए तो क्या होगा? चार ऑप्शन आपके पास हैं। उपाध्यक्ष अध्यक्ष बन जाएगा, उपाध्यक्ष कार्यकारी अध्यक्ष के रूप में कार्य करेगा, जिला पंचायत स्थानापन्न अध्यक्ष का चुनाव करेगी, मुख्य कार्यपालन अधिकारी कार्यकारी अध्यक्ष के रूप में कार्य करेगा। तो इसका राइट आंसर आपको बताना है, इसका राइट आंसर सी नंबर होगा, जिला पंचायत स्थानापन्न अध्यक्ष का चुनाव करेगी। इसका राइट आंसर क्या होगा, जिला पंचायत जो है स्थानापन्न, ठीक है, स्थानापन्न अध्यक्ष के रूप में कार्य किया जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को ओर हम बढ़ रहे हैं। ग्राम पंचायत द्वारा सरपंच के विरुद्ध अविश्वास प्रस्ताव पारित हो गया है, सरपंच किसके समक्ष इसकी वैधता को चुनौती दे सकता है? ठीक है, तो ग्राम पंचायत द्वारा सरपंच के विरुद्ध अविश्वास प्रस्ताव पारित हो गया है, सरपंच किसके समक्ष इसकी वैधता को चुनौती दे सकता है? तो इसका राइट आंसर सी नंबर होगा, यानी कलेक्टर के समक्ष। याद रखेंगे, कलेक्टर के समक्ष वो क्या है, चुनौती दे सकता है। ग्राम पंचायत द्वारा सरपंच के विरुद्ध यदि अविश्वास प्रस्ताव पारित हो गया है तो सरपंच किसके समक्ष अपनी वैधता को चुनौती देगा? तो वह कलेक्टर के समक्ष देगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, छत्तीसगढ़ राज्य में मुख्यमंत्री युवा स्वरोजगार योजना के अंतर्गत सेवा उद्योग की परियोजना लागत की ऋण सीमा क्या है, इसे बताना है आपको। तो इसका राइट आंसर क्या होगा, इसका राइट आंसर होगा आपका सी नंबर, यानी दस लाख रुपए। ठीक है, याद रखेंगे, छत्तीसगढ़ राज्य में मुख्यमंत्री युवा स्वरोजगार योजना के अंतर्गत सेवा उद्योग की परियोजना लागत की ऋण सीमा कितनी है, तो इसका राइट आंसर क्या होगा, दस लाख रुपए है। नेक्स्ट है, छत्तीसगढ़ राज्य में वर्ष 2016-17 में औद्योगिक क्षेत्र में बिजली विक्रय का क्या प्रतिशत है? तो वर्तमान क्षेत्र में यह पूछा जा सकता है, वर्तमान परिप्रेक्ष्य में आप याद रखेंगे। तो औद्योगिक क्षेत्र में बिजली का क्या विक्रय है, बिजली से संबंधित कुछ भी उसका डेटा आता है तो उसे भी याद रखेंगे। छत्तीसगढ़ के जो आर्थिक सर्वे का वीडियो मैंने बनाया है करंट अफेयर्स में, आप उसको देखेंगे, निश्चित रूप से दो क्वेश्चन वहाँ से आपको पूछा जाता है। जैसा कि यहाँ पर देखिए चार क्वेश्चन आपको पूछा, दो क्वेश्चन मैं पहले कराया, दो क्वेश्चन अभी और करा रहे हैं। तो छत्तीसगढ़ राज्य में वर्ष 2012-13, 2016-17 की अवधि में प्रमुख खनिजों से प्राप्त राजस्व आय किस वर्ष घटी थी, इसका बताना है। तो इस प्रकार से अभी वर्तमान समय में जो परिप्रेक्ष्य में चल रहा है, जैसे 2019-20 का आर्थिक सर्वे जो मैंने कराया, हमारे प्ले लिस्ट में जाकर आप देखिए।
तो उससे आपको पता चलेगा कि किस प्रकार से क्वेश्चन आया है, इसलिए मैं इसे सम्मिलित किया हूँ। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को हम बढ़ रहे हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है कि प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना के अंतर्गत छत्तीसगढ़ राज्य की कितनी प्रमुख सिंचाई परियोजना शामिल किया गया है। इसका राइट आंसर आपको बताना है कि जो प्रधानमंत्री जो है कृषि सिंचाई योजना के अंतर्गत छत्तीसगढ़ राज्य की कितनी प्रमुख सिंचाई परियोजना शामिल किया गया है। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका सी नंबर, यानी कि इसका राइट आंसर देखिए सी नंबर होगा, यानी कि तीन, तीन परियोजनाओं को शामिल किया गया था। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, इस राज्य में उच्च न्यायालय में फैमिली कोर्ट की जज निम्न में से कौन से हैं? तो उस समय की दृष्टि से अगर हम बात करें करंट अफेयर के क्वेश्चन है तो इसे हम स्किप करते हैं। आप देखेंगे इस प्रकार के जो भी अभी नए नियुक्त हुए होते हैं उसका भी हमने करंट अफेयर्स बनाया है कि छत्तीसगढ़ में नए नियुक्त पदों के बारे में आप जानिए। वर्तमान समय में सभी जो भी उच्च न्यायालय के बारे में बताया है और जो भी हमारे छत्तीसगढ़ शासन द्वारा जो भी अध्यक्ष पद हैं, जो नए नए अभी जो पोस्ट पर अभी चयनित हुए हैं, उन सभी का मैंने बनाया है, आप प्लेलिस्ट में उसको देखेंगे। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंत्योदय एक्सप्रेस इस राज्य के दुर्ग के प्रारंभ होकर किस शहर तक जाती है? इसका राइट आंसर बताना है। तो इसका राइट आंसर ये नंबर होगा, यानी कि फिरोजपुर तक जाती है। ठीक है, इसका राइट आंसर क्या होगा? अंत्योदय एक्सप्रेस इस प्रकार से दुर्ग से प्रारंभ होकर किस शहर तक जाती है? फिरोजपुर तक जाती है। आगामी एग्जाम में यह पूछ लिया जाएगा कि शेषनाग कहाँ से प्रारंभ हुई थी और कहाँ से चली थी, इस प्रकार के एग्जाम में पूछा जा सकता है। शेषनाग की लंबाई कितनी है, ठीक है, बांसुकी की लंबाई कितनी है, बांसुकी की कहाँ से कहाँ तक चल रही है, इस प्रकार के एग्जाम में पूछे जाने की पूरी संभावना है। इस राज्य का राज्य अलंकरण पुरस्कार डॉक्टर खूबचंद बघेल के नाम पर किस क्षेत्र को दिया जाता है? तो देखिए अलंकरण से पुरस्कार में पूछा है तो जो खूबचंद बघेल जी है उनको किस क्षेत्र में दिया जाता है, ये बहुत ही आसान क्वेश्चन है। इस प्रकार के क्वेश्चन को यदि आप छोड़ते हैं तो निश्चित रूप से आप मेरिट से हट जाते हैं। ठीक है, तो इसकी राइट आंसर मैं बता रहा हूँ जो इस राज्य में हैं, इसका राइट आंसर सी नंबर होगा, कृषि क्षेत्र में दिया जाता है। ठीक है, तो जो खूबचंद बघेल जो हैं उनके नाम पर इस क्षेत्र में क्या दिया जाता है? तो कृषि के क्षेत्र में दिया जाता है। ठीक है, निम्न में से इस राज्य की किस विभूति को पद्म विभूषण सम्मान से सम्मानित किया गया है? तो वर्तमान समय में जो भी पुरस्कार अलंकरण मिल रहे हैं उसको आप निश्चित रूप से ध्यान रखेंगे, क्योंकि इस प्रकार के एग्जाम में आपको सम्मिलित किया जाता है। ठीक है, और सामान्य जानकारी के ये क्वेश्चन आपसे इसी प्रकार से पूछे जाते हैं। इसका राइट आंसर होगा डी नंबर, यानी कि उपरोक्त सभी को मिला हुआ है पद्म भूषण, जैसा कि अभी तनवीर को, तीजन बाई जी को मिला है, सत्य दुबे को। जैसे तीजन बाई पर एक फिल्म बन रहा है, इसके बारे में आप डिटेल से थोड़ा जानकारी प्राप्त करें, कौन बना रहा है, किस प्रकार से उनका रचना है, इस प्रकार की चीज़ें भी आपको डिटेल में पढ़ने होते हैं। इसके लिए आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप पर भी आप ज्वाइन हो सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, इस राज्य में रतनपुर के कलचुरी वंश के निम्नलिखित में से किस शासक ने त्रिपुरी के शासक जय सिंह को पराजित किया, जिसने उसके राज्य पर आक्रमण किया था? तो इसका राइट आंसर मैं बता रहा हूँ, इसका राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर, यानी कि जाजल्य देव द्वितीय। ठीक है, इसका राइट आंसर क्या होगा? जाजल्य देव द्वितीय। याद रखेंगे, इस राज्य में रतन बहुत बार क्वेश्चन में पूछा गया है, घुमा फिरा कर क्वेश्चन पूछ ले जाते हैं। तो इस राज्य में रतनपुर के कलचुरी वंश के निम्नलिखित में से किस शासक ने त्रिपुरी के शासक जय सिंह को पराजित किया था और जिसके उसके राज्य पर आक्रमण किया? इसका राइट आंसर हो जाएगा जाजल्य देव द्वितीय। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस वर्ष इस राज्य का प्रथम महाविद्यालय छत्तीसगढ़ महाविद्यालय स्थापित किया गया था? बहुत ही आसान क्वेश्चन है, 1938 में छत्तीसगढ़ का महाविद्यालय, प्रथम प्राचार्य जे योगानंद। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, जंगल सत्याग्रह से क्वेश्चन आपको देखने को हर एग्जाम में मिलता है। इस क्वेश्चन को हम देखेंगे 1930 में हुए जंगल सत्याग्रह और उनके नेता को, रुद्री नावागांव, तमोरा, महोबना, पोड़ी। कभी कभी इसके डेट भी पूछ लिए जाते हैं और इसमें नेता को इस बार पूछा है, जैसा कि रुद्री नावागांव जो है, नावागांव में कौन से नेता थे, उनके नेतृत्व में हुआ था। इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका डी नंबर, यानी कि जो रुद्री नावा जो गाँव है वह नारायण राव, नावा न से नावा हो गया और न से नारायण राव, इस प्रकार से आप रिलेट करेंगे तो भी आपको याद रहेगा। जैसे कि रुद्री नावा गांव में जो जंगल सत्याग्रह हुआ था और सभी जो है 1930 में ही हुआ था। कई बार एग्जाम में यह पूछा गया था 1930 में हुए थे, इसके क्रम वाइज या इंक्रीज ऑर्डर या डिस्क्रीज ऑर्डर में आपको बनाने के लिए दिया था। ठीक है, तो इस प्रकार से आप अच्छे से डीपली पढ़ेंगे। रुद्री जो नावा गाँव है वह नारायण जो है राव मेघालय, ठीक है, नारायण राव मेघालय के जो है उनके नेतृत्व में हुआ था। तमोरा जो है आपका, तमोरा जो है आपका यति यतनलाल के लिए प्रसिद्ध है, याद रखेंगे। तमोरा का जो अब जो हुआ था जंगल सत्याग्रह वह यति यतनलाल जैन जी हैं, उनके नेतृत्व में हुआ था। फिर आता है मोहबना, मोहबना जो है आपका वह नरसिंह प्रसाद अग्रवाल, ठीक है, मोहबना क्या है, नरसिंह प्रसाद अग्रवाल के नेतृत्व में यह कार्यक्रम चले थे। ठीक है, नेक्स्ट है पौंडी, पौंडी जो है आपका क्या है, ये रामाधार दुबे, पौंडी का क्या है, रामाधार दुबे के नेतृत्व में यह आंदोलन चलाया गया था। जैसे कि नावा, न से नावा नारायण हो गया, याद रखेंगे। तमोरा, र र आ रहा है यति यतनलाल, याद रखेंगे यति यतनलाल जो है तमोरा, ठीक है, यति हो गया, अति हो गया, तम होता है। जैसे तम मतलब क्या होता है, तमोगुण मतलब होता है क्रोध में होना, तो जैसे नहीं बोलते किसी चीज़ के अति हो जाता है तो क्रोध आता है, इस प्रकार से रिलेट करेंगे। मुँह बना नरसिंह प्रसाद, ठीक है, पौंडी रामाधार, ठीक है। तो इस प्रकार से आप रिलेट करके किसी भी तरह से आपको याद करना है। इसी प्रकार के अगर ट्रिक्स देखना है तो हमारे प्लेलिस्ट में आप देख सकते हैं किस प्रकार की चीज़ों को याद करेंगे। बम्बई में कांग्रेस के वरिष्ठ नेताओं की गिरफ्तारी के विरोध में इस राज्य में रायपुर में 9 अगस्त 1942 को एक विशाल जुलूस और सभा का नेतृत्व निम्नलिखित में से किसने किया था? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है कि बम्बई में कांग्रेस के वरिष्ठ नेताओं की गिरफ्तारी के विरोध में इस राज्य में रायपुर में 9 अगस्त 1942 को एक विशाल जुलूस सभा का नेतृत्व निम्नलिखित में से किसने किया था? तो इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर क्या होगा? सी नंबर होगा, यानी कि त्रेतानाथ तिवारी। इसका राइट आंसर होगा त्रेतानाथ तिवारी जी थे। ठीक है, इस प्रकार से देखिए किस प्रकार से क्वेश्चन को थोड़ा सा घुमाया है। बम्बई में कांग्रेस के वरिष्ठ नेताओं की गिरफ्तारी के विरोध में इस राज्य में रायपुर में 9 अगस्त 1942 को एक विशाल जुलूस और सभा का नेतृत्व निम्नलिखित में से किसने किया था? तो इसका राइट आंसर होगा त्रेतानाथ तिवारी द्वारा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है तामड़ घूमर यानी कि मयूरा जलप्रपात स्थित है। ठीक है, तामड़ा घूमर जो जलप्रपात है कहाँ पर स्थित है, इसका राइट आंसर आपको बताना है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा तामड़ा घूमर जल जलप्रपात है, जलप्रपात है वह आपका बिनती घाटी में स्थित है। कहाँ पर स्थित है? बिनती घाटी। बिनती घाटी कहाँ पर स्थित है जी बताइए? दंतेवाड़ा। ठीक है, चलिए कर्क रेखा गुजरती है सरगुजा क्षेत्र से, या सूरजपुर या कोरबा या जसपुर। इसका राइट आंसर होगा जो कर्क रेखा है वह छत्तीसगढ़ के सूरजपुर जिले को टच करते हुए गुजरता है। इसका राइट आंसर क्या होगा? सूरजपुर जिला। ठीक है, जनगणना 2011 के अनुसार छत्तीसगढ़ में कुल जनसंख्या की वृद्धि दर कितनी रही थी? सभी लोग इसका आंसर देंगे। इसका राइट आंसर होगा बी नंबर, यानी कि 22.59%। तो जनगणना से भी एक क्वेश्चन पूछता है, तो जनगणना टॉपिक को भी आपको देखना है। इसी प्रकार के नए चैनल के लिए हमारे इस चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। और नेक्स्ट वीडियो हम तुरंत लेकर आ रहे हैं आपके एग्जाम से संबंधित, किस प्रकार से एग्जाम की तैयारी करना है। और इसका PDF के लिए हमारे टेलीग्राम ग्रुप का ज्वाइनिंग कर सकते हैं, जिसका नाम है MK KNOWLEDGE GROUP। टेलीग्राम में आपको जाना है और वहां पर सर्च करना है कैपिटल लेटर में MK KNOWLEDGE GROUP, और वहां पर आप ज्वाइनिंग करते हैं तो आपको PDF और करंट अफेयर से संबंधित विभिन्न सूचनाएं आपको मिलता है। और इसी प्रकार के नए नए वीडियो की सूचनाएं भी आपको वहाँ पर देखने को मिलेगा। तो चलते हैं, फिर किसी नए वीडियो में मिलेंगे। Thank you very much. जय हिंद, जय भारत।